नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं CUET Pathshala। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। CUET Pathshala पे आपको कंटिन्यूअस रेगुलर एजुकेशनल अपडेट्स, बहुत सारे कट ऑफ वीडियो, CUET से रिलेटेड बहुत सारे इन्फॉर्मेशन और आपकी प्रिपरेशन के जो वीडियोज़ हैं वो लगातार जा रहे हैं। अभी हम लोग के लिए एक बहुत ही खास अपडेट है और वो आपके Counseling से रिलेटेड है। ALLAHABAD विश्वविद्यालय के UNIVERSITY OF ALLAHABAD का जो पीजी का रिजल्ट है, आप सभी को पता है कि वो क्या हो चुका है, डिक्लेयर हो चुका है। जो बच्चे पीजी के हैं उनके लिए तो यूँ समझ लो कि बस पाँच छः दिनों में या वन वीक में उनकी Counseling स्टार्ट हो जाएगी। मैं आपको आज इस वीडियो में डेट भी दे दूंगा, लेकिन जो यूजी के बच्चे हैं वो भी आज इस वीडियो को देखें, जिससे कि उन्हें पता चल जाए कि Counseling के लगने वाले जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो कौन-कौन से हैं। क्योंकि आज हम लोग इस विश्वविद्यालय के Counseling डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानेंगे, ठीक है। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। आपको मैं बता दूं कि ऐसा सुनने में आया है, मैंने ऑफिशियल वेबसाइट चेक किया, वहाँ तो कुछ नज़र नहीं आया, लेकिन ग्यारह तारीख से, आने वाली ग्यारह तारीख से पीजी की जो Counseling है होने की संभावना है या पोर्टल एक्टिवेट करने की संभावना है। बेसिकली पोर्टल एक्टिवेट करने की संभावना है, वो पहला स्टेप है आपके Counseling का। तो हम लोग पहले आपका एक बार Counseling डॉक्यूमेंट्स देख लेते हैं। देखो, आपको ये पता होना चाहिए कि जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको ओरिजिनल भी चाहिए, साथ में उसका जेरॉक्स कॉपी भी चाहिए, ठीक है। ये आप दिमाग में बैठा लो कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैं आपको बताऊंगा, जैसे कि originals along with the photocopy, ठीक है, कम से कम सबके चार से पाँच फोटोकॉपी होना चाहिए, इट मीन्स कि जेरॉक्स। आप सभी को पता है कि आप पीजी में जा रहे हो तो आप टेंथ, ट्वेल्थ और साथ में यूजी, क्योंकि पीजी वालों के लिए यूजी का भी चाहिए। और जो यूजी वाले हैं, मीन्स कि जो बीए, बीकॉम, बीएससी में जाना चाहते हैं उनके लिए ये टेंथ एंड ट्वेल्थ, लेकिन जो एमए वगैरह में जाना चाहते हैं उनके लिए ये यूजी का भी चाहिए। Score card and admit card of the entrance, जैसे कि जो बच्चे यूनिवर्सिटी लेवल पे दिए हैं, यानी कि ALLAHABAD डायरेक्टली जो कराया हुआ है पीजी का पेपर, ठीक है, तो पीजी का पेपर जो ALLAHABAD कराया हुआ है उसके हिसाब से देखा जाए तो आपको उनका स्कोर कार्ड और एडमिट कार्ड चाहिए, ठीक है, ALLAHABAD वाला, AU वाला। लेकिन जो बच्चे पी यूजी वाले होंगे, जो यूजी वाले होंगे उनके लिए ये ज़रूरी नहीं है। हम लोग इसको बोलते हैं टीसी, ये स्कूल में मिलता है, ठीक है, और एक होता है एमसी माइग्रेशन सर्टिफिकेट, ठीक है, ये दोनों भी आपको अपने स्कूल से निकलवा लेने हैं। Test admit card issued by the university, ठीक है, ये ऊपर वाला ही है, दोबारा रिपीट हो रहा है। कैटेगरी सर्टिफिकेट, ध्यान दीजिएगा, कैटेगरी सर्टिफिकेट जैसे कि ईडब्ल्यूएस, जैसे कि S C, S T, O B C, ये सब आपके पास रिजर्वेशन कैटेगरीज के जो सर्टिफिकेट्स हैं वो बनवा लीजिए। ध्यान दीजिएगा कि ऑन द स्पॉट आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रिजर्वेशन वाला तो ज़रूरत पड़ेगा, बाकी होल्ड कर सकते हो। फ़ोटो आपको चाहिए, कम से कम आप कहीं पे जाके 24-25 फ़ोटो निकलवा लो, कम से कम मैं तो कहूँगा 50 भी खिंचवा लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ज़्यादा खिंचवाते हो तो कम, अ, पैसे लगते हैं, मुझे लग रहा है 100 रुपये में मिल जाएगा इतना। आधार कार्ड का फ़ोटो कॉपी और इसके साथ आप कोई और भी एक आईडी यूज कर सकते हो, बैंक पासबुक भी अपना रखे रहना, ठीक है। इनकम सर्टिफिकेट एंड पेरेंट और गार्जियंस का ध्यान दीजिएगा, इनकम के साथ साथ आपका रेजिडेंशियल भी होना चाहिए, यानी निवास जिसको बोलते हैं, ठीक है, ये भी आप रख लो निवास। तो आय, जाति, निवास, बेसिकली हम लोग जो यूपी में बोलते हैं आय, जात, निवास, ये तीनों आपका आपके पास होना चाहिए और ये पूरे डॉक्यूमेंट्स आप ले लो। अब कुछ बच्चों के पता है क्या कमेंट्स आएंगे कि सर मेरे पास नहीं है, मेरे पास नहीं है इसमें से कुछ डॉक्यूमेंट, अब क्या करें? कोई बात नहीं है, मैं आपको बता दूं कि इसमें कुछ कंपलसरी डॉक्यूमेंट्स होते हैं। जैसे कि मैं अगर इसकी बात करूं तो इसमें देखो कौन-कौन सा कंपलसरी है। टेंथ ट्वेल्थ में तो कोई दिक्कत आएगा नहीं भाई, पासिंग रिजल्ट उन्हें चाहिए क्योंकि 12वीं में पास रहोगे तभी एडमिशन होता है। तो टेंथ ट्वेल्थ ओके। आपको रिजर्वेशन का फ़ायदा लेना है तो एक कैटेगरी वाला आपको लगाना पड़ेगा, फोटोज वगैरह कंपलसरी रहता है, इनकम आपको, आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। जनरल वालों के साथ ऐसा सीन नहीं होगा, जैसे जो जनरल के बच्चे होंगे, या आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आपके पास अगर सपोज कि आप ओबीसी से आते हो, आपके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट ओबीसी का नहीं है, तो आप कंसिडर कर लिए जाओगे जनरल से, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपका एडमिशन ही नहीं होगा, आप जनरल में चले जाओगे, ये होता है। और जनरल के बच्चों के लिए ये डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं हो तो उनके लिए कोई ज़रूरत ही नहीं कैटेगरी और इनकम वगैरह बेसिकली, ठीक है। तो कहने का सेंस ये है कि बाकी जो बच्चे हैं वो पूरे डॉक्यूमेंट अरेंज कर लें और मीन्स पूरा का पूरा जो डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट आपके इंडिविजुअल बेसिस पे है वो आपके पास होना चाहिए at the time of counselling. आपकी काउंसलिंग जो है वो दोनों मोड में हो सकता है, मीन्स कि ऑनलाइन भी हो सकता है, ठीक है, और ऑफलाइन भी हो सकता है, और हाइब्रिड भी होने की संभावना है। हाइब्रिड, हाइब्रिड का मतलब होता है कि ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन दोनों। तो ऑनलाइन तो होगा और ऑफलाइन भी होगा। साथ ही साथ यहाँ पे एक और अपडेट भी है कि आपका एफएमसी यानी इलाहाबाद का जो मेन कैंपस है उसके साथ साथ इसके एफिलिएटेड कॉलेजेस के भी काउंसलिंग होंगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो काउंसलिंग बाद में स्टार्ट करेगा, at the time main campus आपके उसके भी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। फर्दर जो इन्फॉर्मेशन होगा मैं आपको इन्फॉर्म करूँगा, ऐसा नहीं है कि बस एक वीडियो दे रहा हूँ, बैक टू बैक वीडियोस देता रहूँगा, फॉलोअप वीडियोस देता रहूँगा। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, ठीक है। और हमारे यहाँ कोर्स स्टार्ट हो चुका है, अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, व्हाट्सअप कर दिए। 10 जुलाई से कोर्स स्टार्ट हो रहा है, मीन्स कल से रजिस्ट्रेशन है, ठीक है। मुस्कुराते रहे, बहुत सारी शुभकामनाएं। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।